हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे फार्मेसी चैनल में welcome है। फ्रेंड्स, जैसा कि वो बताया कि सेंट्रल गवर्नमेंट की डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से एक ऑफिशियली आपको बताया गया है कि जो अब डिफेंस में जो वैकेंसी या रिक्रूटमेंट आया करेंगी वो अब initially four year contract base पर आया करेंगी। जिनको वैकेंसी को जो फिल किया जाएगा वो अग्निवीर स्कीम के तहत आप, आपको फिल किया जाएगा initially four year contract base पर। ठीक है, उसका सारा स्कीम प्रोसीजर आपने सुना होगा, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी ऑफिशियली, उसमें सारा कुछ बताया गया था। अब हम डिस्कस करेंगे क्या डिफेंस में जो न्यू स्कीम लॉन्च की गई है उसके अंतर्गत क्या गर्ल्स भी एंट्री कर सकती हैं। जैसा कि आपको पता है कि प्रीवियस में जो डिफेंस में जो एंट्री होती थी वो ओनली गर्ल्स की एक ऑफिसर रैंक के लिए ही एंट्री होती थी, किसी भी अदर डिपार्टमेंट के छोटी रैंक के लिए गर्ल्स को एंट्री नहीं मिलती थी, जैसे कि जीडी जनरल ड्यूटी असिस्टेंट की या फिर कोई Sepoy Pharma अदर जो डिपार्टमेंट होते हैं डिफेंस के उसमें गर्ल्स की एंट्री नहीं होती थी। तो देखिए, जो अग्निवीर स्कीम लॉन्च की गई है उसमें गर्ल्स की एंट्री के लिए जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बोला गया था गर्ल्स के जो वैकेंसी के रिगार्डिंग, उसको आप सुनिएगा पहले।
और ध्यान दें, नौसेना की अग्निवीर स्कीम में महिलाएं भी शामिल होंगी। मेरा मानना है कि अग्निपथ एक विजनरी मूव है जो कि हमारी नौसेना का मल्टी।
सिंपली आपने सुना, ये जो अग्निवीर जो स्कीम थी जो लॉन्च की गई थी, तब जो कॉन्फ्रेंस की गई थी उसमें ये जो कॉन्फ्रेंस में ये भी बोला गया था, जो आपने वीडियो में प्रीवियस अभी अभी सुना है, तो आपने सुना होगा गर्ल्स की अब अग्निवीर के तहत में एंट्री हो सकती है। जैसा कि आपको पता है कि पहले बॉयज़ ही एंट्री करते थे, बट लेकिन अब अग्निवीर जो न्यू स्कीम लॉन्च की गई है उसमें गर्ल्स को भी एंट्री मिलेगी, लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी अब इसका हिस्सा बन सकेंगी। तो देखिए, अब ये कंफर्म नहीं हो पाया है कि क्या Sepoy Pharma जो पहले जो गर्ल्स के लिए एंट्री नहीं होती थी, क्या उसमें भी अब गर्ल्स की एंट्री होगी, ये अभी क्लियर नहीं हो पाया है। इसके रिगार्डिंग जो क्लियर नोटिफिकेशन जब वैकेंसी का आएगा अग्निवीर स्कीम के तहत, तब उसमें पता लगेगा क्या Sepoy Pharma की वैकेंसी में गर्ल्स को भी एलिजिबल माना गया है, नहीं माना गया है। वैसे इन लोगों ने जो हमारे जो तीनों सेनाओं के जो कमांडर थे उन्होंने ऑफिशियल कॉन्फ्रेंस में बोला है कि लड़कियां भी डिफेंस का हिस्सा बन सकेंगी, तो उसके अकॉर्डिंग तो अब लड़कियों की एंट्री होगी डिफेंस में, बट लेकिन Sepoy Pharma का अभी पैरामेडिकल या मेडिकल लाइन का ये कंडीशन कंप्लीटली क्या है कि पूर्णतः प्रूफ नहीं हो पाई है कि लड़कियां भी Sepoy Pharma में जा सकती हैं। बट लेकिन ये ज़रूर कंफर्म है कि अग्निवीर की जो भी स्कीम आएगी या वैकेंसी आउट होंगी अग्निवीर के तहत, तो उसमें लड़कियां फिल कर सकती हैं। इसका एक सिंपल प्रोसीजर ये है, आप अपना टेन प्लस टू से अग्निवीर स्कीम के तहत एंट्री कीजिएगा डिफेंस में, उसके बाद में यदि आपके पास में पैरामेडिकल या मेडिकल लाइन की कोई क्वालिफिकेशन है तो आप वहाँ पर अटेस्ट कीजिएगा। उसके बाद में क्या है कि आपको क्या मेडिकल लाइन में भेज दिया जाएगा। ये आपका सिंपल प्रोसीजर रहेगा। बट लेकिन आपका ये डाउट Sepoy Pharma का बना रहेगा, क्योंकि इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। जैसे ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपके चैनल के माध्यम से आपको बताएंगे, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम पैरामेडिकल लाइन की ही वैकेंसी को कवर करते हैं। ठीक है, जैसे ही आपका इसका नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बताएंगे। और हमने पैरामेडिकल लाइन में जो Sepoy Pharma की वैकेंसी आउट होती थी, क्या उस पर टीओडी अप्लाई होगा, इसके रिगार्डिंग हमने एक वीडियो बनाया, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, जिससे आप इजीली देख पाइएगा कि Sepoy Pharma भी टीओडी के अंदर है या नहीं है, क्या परमानेंट वैकेंसी ही रहेगी मेडिकल पैरामेडिकल लाइन की, उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से डिस्कस किया है। इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.